डिप्लोमा के बाद आप civil contractor कैसे बने? अगर आपने सिविल में डिप्लोमा किया है या फिर बीटेक किया है सिविल से, तो वीडियो आपके लिए है, क्योंकि हर कोई business करना चाहते हैं और कोई जॉब नहीं करना चाहता है, क्योंकि आपको भी पता है कि आप जॉब कहाँ तक करेंगे और कब तक जॉब करेंगे। तो आज हम इसी के बारे में फोकस करेंगे कि अगर आपने बीटेक किया है या फिर डिप्लोमा किया है सिविल से, तो आप Civil Contractor बन सकते हैं, अपना खुद का business स्टार्ट कर सकते हैं। तो वो कैसे करेंगे, इसी के बारे में हम सारा डिटेल्स में देखेंगे, क्योंकि हर कोई business करते हैं और उसको स्टार्ट भी करते हैं, लेकिन उसमें आगे सक्सेसफुल उसको मैनेज नहीं कर पाते हैं और हर फिर जॉब के लिए चले जाते हैं कि जॉब करते हैं दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार तक करते हैं और आज के दौर में वैसे ही जॉब नहीं मिल रही है और इंजीनियरिंग करने के बाद भी बेरोजगार घूमते रहते हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हर किसी को जॉब मिल ही जाएगी और हर कोई उसमें business में सक्सेसफुल भी हो जाएगा और हर, हर कोई Civil Contractor बन जाएगा और हर कोई उसका लाइसेंस बना के उसमें सक्सेसफुल हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी इतना भी आसान नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आपके पास काबिलियत है, आपके पास अनुभव है, आप ये कर सकते हैं, तो आप वीडियो को देखिए और आपको कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिलेगी इस वीडियो से, कुछ ना कुछ मिलेगा सीखने को। फ्रेंड्स, कोशिश करेंगे कि यहाँ पर अच्छी इन्फॉर्मेशन दी जाए, तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। डिस्कस करेंगे कि अगर आप Civil Contractor बनते हैं तो आप उसका लाइसेंस कैसे बनाएंगे, उसमें उसकी प्रोसेस क्या है। तो स्टार्टिंग में देखिए कि अगर आपने डिप्लोमा कर लिया है, कहीं पर जॉब भी कर रहे हैं, अगर आप जॉब नहीं कर रहे हैं, अभी करंट में आप कर रहे हैं डिप्लोमा या फिर बीटेक कर रहे हैं, तो आप उस फील्ड से रिलेटेड, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड आप contractor बनना चाहते हैं तो किसी कंपनी में जाके इंटर्नशिप कर सकते हैं, वहाँ पर काम सीख सकते हैं। तो आपके पास टाइम भी है कि आप अगर फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में भी है तो एक साल या दो साल का भी आपके पास टाइम है, तो सीख सकते हैं कहीं पर भी जाके, बिना जो आपको पेमेंट नहीं भी मिल रहा है फिर भी आप वहाँ पर जाकर सीख सकते हैं कि कैसे काम होता है। कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग, अगर बिल्डिंग का काम चल रहा है तो वहाँ पर कैसे काम होता है, तो आपको साथ साथ में प्रैक्टिकली नॉलेज भी हो जाएगा कि कैसे काम होता है। ड्राइंग देखना आपको आ गया तो अगर आप सिविल कर रहे हैं तो फिर आ, किसी सॉफ्टवेयर भी आप सीख सकते हैं, ऑटोकैड सीख सकते हैं, मैक्स सीख सकते हैं, रेविट सीख सकते हैं। तो उसके बाद में हम डिज़ाइनिंग लाइन में भी अपना करियर बना सकते हैं, तो उसमें भी अपना business स्टार्ट कर सकते हैं, उसमें भी अच्छा खासा इसमें अपना खुद का business, खुद की कंसल्टेंसी खोल सकते हैं और खुद के प्लान आप बना सकते हैं और उसमें अपना लाइसेंस बना के आप काम कर सकते हैं। तो ये फ़ायदा भी होगा। अगर आपने सिर्फ डिग्री ले ली है तो आपके पास नॉलेज नहीं है तो ना तो आप अच्छे से जॉब कर पाएंगे और ना ही आप अच्छे से business कर पाएंगे, ना ही आप contractor बन पाएंगे।
तो अगर आप करंट में इंजीनियरिंग कर रहे हैं या डिप्लोमा कर रहे हैं तो आपको इन्फॉर्मेशन आपके पास होना चाहिए, आपके पास प्रैक्टिकल नॉलेज होना चाहिए। किसी कंपनी के साथ आप इंटर्नशिप कर रहे हैं, इंटर्नशिप करने के बाद आप अपना लाइसेंस बना सकते हैं, वहाँ पर काम सीख सकते हैं कि किस प्रकार से लेबर को मैनेज किया जाता है, किस प्रकार से अगर चार महीने का प्रोजेक्ट है तो उसको जल्दी से जल्दी ख़त्म किया जाए, उसको कैसे काम करेंगे, आपके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएगी। आपके पास जिम्मेदारी होना चाहिए कि आप इस काम को कर सकते हैं। सीखना बहुत ज़रूरी होता है, लेकिन ये अगर आप contractor बनते हैं तो आपके पास इसमें ज़्यादा जिम्मेदारी होती है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। एक अच्छा आप अगर बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का भी आपके पास प्रोजेक्ट है तो कैसे काम होगा, ड्राइंग को कैसे देखते हैं, उसमें पूरा एस्टिमेशन कॉस्ट कितना आएगा, उसमें सारा कैलकुलेशन आपके पास होना चाहिए, कहने का मतलब। और उसके पास ऐसा नहीं कि आपने प्रोजेक्ट ले लिया और उसी में आप डूब गए, उसी में आपका लॉस हो जाए, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना होगा। तो ये आप किसी एक्सपीरियंस बंदे के साथ जाकर आप सीख सकते हैं, काम सीख सकते हैं कि कैसे काम होता है, तो आपको नॉलेज हो। मुनाफे से ज़्यादा आपको ये पता होना चाहिए कि लॉस होने के चांसेस कहाँ कहाँ होते हैं, लॉस होने से बचने के लिए क्या करना होता है, हमको प्रॉफिट कैसे होगा और काम को कैसे किया जाता है। तो ये आपको सीखना होगा अपने कॉलेज लाइफ में और इसके बाद में आप काम कर सकते हैं। तो लाइसेंस की बात करें तो नॉलेज होने के बाद आप किसी ब्रोकर के थ्रू आप लाइसेंस बना सकते हैं और आजकल ऑनलाइन ही इसका लाइसेंस बना सकते हैं। और इसके बाद में इसके लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, जो आपके पास डिग्री या डिप्लोमा है वो आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद जो जनरली डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, जीएसटी सर्टिफिकेट होता है, डिजिटल सिग्नेचर लगता है। बाकी जो इन्फॉर्मेशन आप निकाल सकते हैं जब अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आप पीडब्ल्यूडी ऑफिस जाकर आप इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं, या तो फिर ऑनलाइन ही देख सकते हैं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। अगर आप contractor बनना चाहते हैं तो इससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको निकालना है, पूरे डिटेल्स निकालना है और इसके बाद में ये काम कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं या बीटेक या डिप्लोमा करने के बाद भी जॉब नहीं लगती दस हज़ार पंद्रह हज़ार की, और बहुत कमेंट में आएंगे कि भाई ये क्या बता रहा है, लेकिन भाई ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हर किसी को जॉब नहीं मिलती है। अपने पास काबिलियत होना चाहिए, आपके पास नॉलेज होना चाहिए। हर कोई कंपनी कंस्ट्रक्शन लाइन में भी आपको जॉब मिलेगी और आप रियल एस्टेट में भी आप जाएंगे, डिज़ाइनिंग लाइन में भी आप जॉब कर सकते हैं, कहीं पर भी आपको जॉब मिलेगी। स्टार्टिंग में ही पंद्रह बीस हज़ार के आप जॉब ढूंढेंगे तो बिल्कुल भी जॉब नहीं मिलेगी, क्योंकि आजकल के दौर में सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिशन चल रहा है। हर कोई जॉब ढूंढना चाहता है, हर किसी को जॉब मिल भी नहीं रही। अगर आप स्टार्टिंग अगर ज़ीरो लेवल से करते हैं तो आपको जॉब ज़रूर मिलेगी और उसमें आप सक्सेसफुल भी होंगे। हर फील्ड में आपको जॉब मिलेगी। डिज़ाइनिंग लाइन में, कंस्ट्रक्शन लाइन में किसी contractor के साथ काम कर सक-, कर सकते हैं, किसी कंपनीज में काम कर सकते हैं, ठीक है। और इंटरव्यू के लिए अच्छे से अपने आप को तैयार करना, अपने पास स्किल्स होना चाहिए कि आप एक बार फेल होंगे, दस बार नहीं होंगे, ठीक है। ग्यारहवीं बार, बारह बार में आपको जॉब ज़रूर मिलेगी। कोई सी कंपनी नहीं हायर करेगी तो आपको कोई सा contractor के साथ जॉब ज़रूर मिल जाएगी। वहाँ पाँच छः महीने साल भर जॉब करने के बाद आप किसी कंपनीज में अप्लाई कर सकते हैं और साथ साथ में अपने नॉलेज को इंक्रीज़ करने के साथ अपने स्किल्स को बढ़ाने के बाद आपको कहीं पर भी जॉब मिलेगी धीरे धीरे। जॉब न मिलने का कारण ये होता है कि ऐसी कॉलेज से हम कर लेते हैं जहाँ पर कि अच्छे से नॉलेज नहीं होता है और प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं होने की वजह से जॉब भी नहीं मिलती है, तो ये फ़ायदा नहीं मिलता है हर किसी को जॉब मिलने का। और वहाँ पर जो कॉलेजेस होती हैं वहाँ पर प्लेसमेंट नहीं होते हैं, बहुत सारी कंपनीज वहाँ पर नहीं आती है। अगर आप अच्छे कॉलेज से इंजीनियरिंग करते हैं, डिप्लोमा करते हैं, तो वहाँ पर कंपनीज आती है और जॉब मिलने के भी चांसेस होते हैं। अपने ऐसे मीडियम कॉलेज से भी इंजीनियरिंग की ही तो आप अपने आप में इंक्रीज़ कर सकते हैं, अपने आप में नॉलेज बढ़ाने के बाद आप जीरो लेवल से स्टार्ट कर सकते हैं, काम सीख सकते हैं, कोई से सॉफ्टवेयर सीख सकते हैं, अपना कहीं कंपनी में जाकर इंटर्नशिप कर सकते हैं। अब नॉलेज बढ़ाने के बाद आप कहीं पर भी आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, धीरे-धीरे अपने आप को तैयार कर सकते हैं। तो ये बेसिक सा इन्फॉर्मेशन था फ्रेंड्स कि Civil Contractor कैसे बनेंगे, और अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आप बन सकते हैं और अपना इसमें आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।